बीजेपी के वरिष्ठ नेता व नाहन के बीजेपी विधायक डॉक्टर राजीव बिंदल ने कहा कि तीन वर्ष के कार्यकाल में प्रदेश की भाजपा सरकार ने विकास के नए कीर्तिमान स्थापित किए हैं। बिंदल ने जयराम सरकार का यह कार्यकाल स्वर्णिम उपलब्धियों भरा बताया। विधायक राजीव बिंदल ने नाहन स्थित बड़ा चौक में लोगों के साथ तीन साल के कार्यकाल का स्क्रीन के माध्यम से गत दिवस लाइव प्रसारण देखा। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि तीन वर्ष के स्वर्णिम कार्यकाल के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और राज्य के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर बधाई के पात्र हैं। बिंदल ने कहा कि राज्य सरकार द्वारा विभिन्न योजनाओं के माध्यम से हर वर्ग के लोगों को लाभ पहुँचाया गया। बिंदल ने कहा कि पाँच साल के लंबे संघर्ष के बाद हिमाचल में बीजेपी सत्ता में लौटी थी और रिकॉर्ड मत के साथ प्रदेश में अपनी सरकार बनाई थी। बिंदल ने आगामी विधानसभा चुनाव 2022 में जीत का दावा किया और कहा कि एक बार फिर भारी बहुमत के साथ प्रदेश में भाजपा मिशन रिपीट को साकार करेगी। सिरमौर जिला में दस स्थानों पर लोगों ने एलईडी स्क्रीन पर सरकार के तीन साल के कार्यक्रम का लाइव प्रसारण देखा।
हिमाचल प्रदेश भारतीय जनता पार्टी की सरकार को बने आज तीन वर्ष पूर्ण हुए हैं। लंबे पाँच साल के संघर्ष के बाद भारतीय जनता पार्टी ने चवालीस सीटें जीती, दो सीटें इंडिपेंडेंट्स ने जीती और ये पहला अवसर था जब भारतीय जनता पार्टी ने तिरपन परसेंट वोट लेकर के एक इतिहास कायम किया। चवालीस सीटों के साथ बनी सरकार ने तीन वर्ष के अंदर अनेक अनेक महत्वपूर्ण कार्य किए हैं। चिकित्सा के क्षेत्र में गरीबों को दी गई जो पाँच लाख रुपए की इंश्योरेंस की पॉलिसी है, उसके माध्यम से प्रदेश के लाखों लोगों को उसका लाभ मिला है। हमारी बहनें जिनको केंद्र सरकार के माध्यम से, मोदी जी की सरकार के माध्यम से मुफ्त में गैस का कनेक्शन मिल रहा था, शेष बचे हुए सभी लोगों को गैस कनेक्शन उपलब्ध कराकर हिमाचल प्रदेश देश भर में पहले स्थान पर आया, जहां कोई परिवार बिना गैस के नहीं है। इस प्रकार मास अभियान चलाए गए। 80 साल में जिनको 1500 रुपया पेंशन मिलती थी, उस पेंशन को और 70 साल के बुजुर्गों को दे करके एक नया अध्याय रचा गया। इसी प्रकार से शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में और सड़कों के क्षेत्र में कीर्तिमान स्थापित किया। तीन वर्ष की ये उपलब्धियाँ भारतीय जनता पार्टी की सरकार की स्वर्णिम उपलब्धियाँ हैं। हम इसके लिए भाजपा के समस्त कार्यकर्ताओं को बधाई देते हैं, हिमाचल वासियों को बधाई देते हैं। हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी जी, जिन्होंने डबल इंजन की सरकार चलाई, उनको बधाई देते हैं। हमारे लोकप्रिय मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर जी को बहुत बहुत बधाई देते हैं। और आज भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से तैयार है। सभी बूथों के ऊपर अपनी शक्ति को संजो करके, पन्ना प्रमुखों को बना करके, एक ताकत का सृजन करके तैयार खड़ी है। 2022 के अंदर एक बार फिर से वही तिरपन परसेंट और पचपन परसेंट वोट लेकर के और हिमाचल की सेवा के लिए भारतीय जनता पार्टी आगे आएगी। भाजपा का लक्ष्य सरकार में आना केवल समाज के लिए और सेवा के लिए रहता है। बाकी पार्टियाँ सत्ता प्राप्ति के लिए और प्रयास करती हैं। भाजपा सत्ता को सेवा का माध्यम मान करके काम करती है। ये भाजपा और बाकी पार्टियों के अंदर अंतर है। इसीलिए हिमाचल की जनता का भरपूर आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टी को लगातार मिल रहा है। 2017 के अंदर जहाँ लोकतंत्र की विजय हुई, भाजपा की सरकार बनी और पार्लियामेंट के चुनाव में वही वोट प्रतिशत भाजपा के पक्ष में बढ़ा, उनहत्तर प्रतिशत पहली बार हिमाचल के इतिहास में और इतना वोट मिला। चारों सीटें जीती, अड़सठ के अड़सठ विधानसभा क्षेत्रों पर भाजपा ने अपना परचम फहराया। ये कभी नहीं हुआ इससे पहले। अर्थात ये सरकार, भाजपा की सरकार, जनहितैषी सरकार है और हम जनता को बहुत बहुत बधाई देते हैं और अपनी सरकार को शुभकामनाएँ देते हैं।
PLTV news bureau report, Nahan.